इस लेक्चर में 3 मार्च 2023 के टॉपिक डिस्कस करेंगे। फर्स्ट टॉपिक है Moai statues. ये स्टैचूज अभी डिस्कवर्ड किए गए साइंटिस्ट द्वारा, इसलिए न्यूज में थे। स्टैचू का मतलब पुतला, ये जो देख रहे हो आप, ये इस तरह के पुतले डिस्कवर किए गए। ये ईस्टर आइलैंड में मिले हैं, तो आपको लोकेशन याद रखनी है। पहली बात तो ईस्टर आइलैंड कहाँ पे है, ये देख रहे हो आप वर्ल्ड मैप, ये साउथ अमेरिका, साउथ अमेरिका में चिली एक कंट्री है और चिली का ही पार्ट है ये ईस्टर आइलैंड, पैसिफिक ओशन में लोकेटेड है, लेकिन इसकी मेन लैंड से काफ़ी दूर है, रिमोटली आइलैंड है चिली, चिली का ईस्टर आइलैंड। तो याद रखना ईस्टर आइलैंड किसकी पार्ट है, चिली का। ये इस तरह के स्टैचू डिस्कवर किए गए, पत्थरों को काट के बनाए गए हैं ये, और इनके हेड पे देखो एक हेड जैसा स्ट्रक्चर बना हुआ है, इसका अलग से नाम है चिली में, अलग से बोलते हैं। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन इसकी याद रखनी है। ये megalithic stone carved human shaped statues हैं जो ईस्टर आइलैंड में मिले हैं, यानी कि बहुत बड़े बड़े पत्थरों को काट के बनाए गए हैं। हेड बनाया गया इनका और उसके ऊपर एक पुकाओ नाम का स्ट्रक्चर जिसे हैट भी बोलते हैं, और सॉफ्ट रेड स्टोन से बनाए गए हैं। कब बनाए गए थे ये स्ट्रक्चर? लगभग 1400 से लेकर 1650 एडी में, आज से 600 साढ़े छः सौ साल पहले। और यहाँ इस ईस्टर आइलैंड में जो नेटिव लोग, जो मूल निवासी लोग रहते हैं, उनको रापा नुई बोलते हैं उन लोगों को। और रापा नुई लोगों की वजह से इस ईस्टर आइलैंड को रापा नुई आइलैंड के नाम से भी जानते हैं। आइलैंड हिंदी में द्वीप बोलते हैं, आइलैंड ऐसी भूमि जो चारों तरफ पानी से घिरी हुई हो, आइलैंड। यहाँ पे लगभग 1000 स्टैचू मिले हैं जो वॉल्केन वॉल्केनिक टफ से बने हुए हैं। देखो यहाँ पे वॉल्केनिक इरप्शन हुआ होगा, ज्वालामुखी निकला होगा अर्थ से, और वो जो स्ट्रक्चर बना, पत्थर बने, उनको काट के लोगों ने बनाए। सबसे बड़ा स्टैचू 33 फीट का है। इनका जो वजन है नॉर्मली 3 से 5 टन के बीच में है। एक टन में 1000 किलोग्राम होता है, यानी कि 3000 से लेके 5000 किलोग्राम। लेकिन सबसे हैवी जो यहाँ पे स्टैचू है वो 80 टन तक का है। और यहाँ पे जो Moai statues हैं जिस टूल के जरिए बनाए गए हैं उस टूल को टॉकी बोलते हैं या सीजल, जो हथौड़ी छेनी होते हैं उनसे काट के जो बनाते हैं उनको टॉकी बोला जाता है। यहाँ पे जो मोआइज हैं इन्होंने क्यों बनाए होंगे स्टैचू? ऐसा माना जाता है कि जो चीफ टन थे, यहाँ पे जो मुखिया हुआ करते थे इनकी सोसाइटीज़ के, रापा नुई पीपल के मुखिया या कोई इंपॉर्टेंट पीपल अगर मर जाता था, पास अवे हो जाता था, तो उसकी याद में ये स्टैचू बनाए जाते थे, यानी कि कब्र पे बनाए जाते थे, ये टॉम्ब पे बनाए जाते थे। और कब्र पे एक रेक्टेंगुलर रेक्टेंगुलर स्टोन प्लेटफॉर्म बनाया जाता था। इस तरह से रेक्टेंगुलर रेक्टेंगुलर क्या हो रहा है, रेक्टेंगुलर स्टोन प्लेटफॉर्म बनाया जाता था, जिस प्लेटफॉर्म को अहू के नाम से जानते थे, अहू बोलते हैं उनकी भाषा में।
और ये जो ईस्टर आइलैंड है, क्योंकि यहाँ पे रापानुई जो पीपल रहते हैं उनकी वजह से रापानुई आइलैंड के नाम से भी जानते हैं। चिली से लगभग 2200 माइल्स ये दूर है, पैसिफिक ओशन में लोकेशन हम देख चुके हैं। यहाँ पे लगभग 8000 रेजिडेंट रहते हैं और यूनेस्को ने इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी डिक्लेयर किया हुआ है और ये नेशनल पार्क की तरह भी प्रोटेक्टेड है चिली के लिए। नेक्स्ट टॉपिक है VAIBHAV Fellowship scheme. ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है और देखो जो ऊपर टॉपिक था Moai statues, वो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट था और ये प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर टू के लिए भी। ये देखो नेशनल साइंस डे हमारा ट्वेंटी एट्थ फरवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, उसी के ओकेजन पे ये VAIBHAV Fellowship scheme लॉन्च की है। किसने लॉन्च की है? मिनिस्ट्री, आपको याद रखना है, ministry of science and technology ने लॉन्च की है। किसके लिए लॉन्च की है? इंडियन डायस्पोरा के लिए। इंडियन डायस्पोरा अब्रॉड, अब्रॉड का मतलब जो विदेश में लोग रहते हैं India के, इंडियन ओरिजिन के, उनके लिए, जैसे एनआरआई रहते हैं, नॉन रेजिडेंट इंडियन। अगर कोई 180 दिन से ज़्यादा हमारे India से बाहर रहता है विदेश में, तो उसको एनआरआई डिक्लेयर कर देते हैं, नॉन रेजिडेंट इंडियन। पूरा डिटेल में जानना तो पॉलिटी की प्लेलिस्ट में आप लेक्चर देख सकते हो जाके। तो ये फेलो स्कीम, फेलोशिप स्कीम है जो वैभव मेनली किसके लिए? नॉन रेजिडेंट इंडियंस के लिए, या कोई अब्रॉड में कोई भी डायस्पोरा यानी कि इंडियन ओरिजिन का पीपल रहता है उसके लिए है। क्या करेंगे ये? ये काम करेंगे मैक्सिमम एक महीने या दो महीने, ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने से लेके मतलब मिनिमम एक महीने, मैक्सिमम दो महीने, एक से दो महीने एक साल में वो यहाँ पे आके रिसर्च कर सकते हैं और रिसर्च को प्रमोट कर सकते हैं। रिसर्च इंस्टीट्यूट के साथ मिलके हमारे India में वो रिसर्च को प्रमोट करेंगे। तीन साल के लिए स्कीम लॉन्च की है और थर्टी लाख रुपी जिसमें इंटायर पीरियड के लिए रिसर्चर के लिए खर्च किया जाएगा। इसका टारगेट ये है कि रिसर्च इकोसिस्टम को India के हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में प्रमोट करना है। वर्ल्ड से जो बेस्ट इंस्टीट्यूट हैं या कोई इंडियन इंस्टीट्यूट है उसके साथ कोलैबोरेट करना है। इसमें देखो ओवरसीज सिटीजन या रिसर्चर India में आ सकेंगे और पार्टिसिपेट कर सकेंगे। कौन-कौन से रिसर्चर आ सकेंगे? देखो जो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग आती है, इसमें देखो रैंकिंग दी जाती है यूनिवर्सिटीज़ को वर्ल्ड वाइड। इसमें जो टॉप 500 यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके ही रिसर्चर आ सकेंगे, वो ही आ सकेंगे, वही एलिजिबल हैं। या फिर मान लो कोई नॉन रेजिडेंट इंडियन है, एनआरआई या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन या OCI overseas citizen of India है, उन्होंने वो आना चाहते हैं टॉप 500 जो यूनिवर्सिटी उनसे वो पढ़े हैं, उनसे ही पीएचडी की है, एमडी की है, एमएस डिग्री ली है, ये डिग्री उनके पास होनी चाहिए और टॉप 500 यूनिवर्सिटीज से वो होने चाहिए, तो वो ही आके रिसर्च कर सकेंगे। ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इस स्कीम में। नेक्स्ट है SWAYATT Initiative. रिसेंटली ये न्यूज में प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर थ्री के लिए।
ये देखो 2019 में लॉन्च की थी, अभी इसकी सक्सेस का एक फंक्शन रखा गया SWAYATT स्कीम का, इसलिए न्यूज में आई। 2019 में लॉन्च की गई थी SWAYATT Initiative. मेन मकसद क्या था इसका, ये आपको याद रखना है। ऑब्जेक्टिव टारगेट क्या था इसका? टारगेट क्या था कि स्टार्टअप को इंक्रीज करना है। स्टार्टअप का मतलब नई नई कंपनी बने हमारे India में, और वुमन एंटरप्रेन्योर को प्रमोट करना, महिलाओं को प्रमोट करना है, यूथ को प्रमोट करना है। किसके through? Government e market place के through. Government e market place एक प्लेटफॉर्म है, पोर्टल है, ऑनलाइन पोर्टल है। इस पे क्या है, गवर्नमेंट कुछ चीज़ों को खरीदती है जो कंपनी बनाती है, छोटी-छोटी कंपनी बनाती है, या वुमन एंटरप्रेन्योर है, यूथ है कोई, उसने नई कंपनी स्टार्टअप स्टार्ट की है, यानी कि मेनली एमएसएमई कंपनी होती है जो माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेज, छोटे लघु उद्योग जो होते हैं उनसे खरीदती है ई गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस है, इसलिए बनाया गया था मेनली। तो इसका टारगेट यही था SWAYATT Initiative का कि जो सेलर हैं या सर्विस प्रोवाइडर हैं उनको प्लेटफॉर्म पे लाया जाए, वुमन एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट किया जाए, एमएसएमई सेक्टर स्टार्टअप को प्रमोट किया जाए इस SWAYATT Initiative के जरिए। नेक्स्ट टॉपिक है erythritol. ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है मेनली। अभी रिसर्चर ने इस पे रिसर्च की कुछ, और नेचर मेडिसिन नाम का एक जर्नल है उसमें पब्लिश, पब्लिश हुई इसकी रिसर्च। ये देखो एक आर्टिफिशियल स्वीटनर है। आर्टिफिशियल स्वीटनर का मतलब फूड में डाला जाता है फूड को मीठा बनाने के लिए। जैसे चीनी है, चीनी बनाई जाती है गन्ने से, नेचुरल स्वीटनर हो गया एक तरह से। टेबल शुगर जिसकी बात, टेबल शुगर जिसे बोलते हैं, चीनी जो आप खाते हो चाय वगैरह में डालते हो, तो उससे ये थोड़ा कम मीठा होता है, ये आर्टिफिशियली बनाया जाता है ये भी, तो कम मीठा होता है। वैसे भी शुगर भी तो वैसे आर्टिफिशियल बनाई जाती है, लेकिन गन्ने से निकाली जाती है, ये भी इस तरह से निकाला जाता है, कॉर्न वगैरह से निकाला जाता है, erythritol. तो ये आर्टिफिशियल स्वीटनर है, इतना मेनली आपको याद होना चाहिए इसमें। अभी न्यूज़ में इसलिए इसमें देखो फूड में ये यूज किया जाता था क्योंकि शुगर से थोड़ा कम मीठा होता है, इसलिए फूड वगैरह में जैसे बिस्किट वगैरह आते हैं बन के, बहुत सारी चीज़ें आती हैं जिनमें मीठा यूज होता है, उनमें ये यूज किया जाता था। लेकिन ऐसा देखा गया कि अगर इस erythritol को यूज किया जाता है आर्टिफिशियल स्वीटनर की तरह, तो इसकी वजह से हार्ट अटैक और हार्ट स्ट्रोक के केस ज़्यादा बढ़ जाता है, रिस्क बढ़ जाता है कि उस पर्सन को जो इसको खाता है ऐसे फूड को जिसमें ये आर्टिफिशियल स्वीटनर है, उसको हार्ट अटैक आने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो रिसर्चर ने इस पे पॉइंट किया है, इसलिए ये न्यूज में है। तो erythritol है जो, ये देखो मेनली हमारी बॉडी में जाता है तो प्लेटलेट्स को इजियर कर देता है, बना मतलब इजीली प्लेटलेट्स काम करती हैं, एक्टिवेट हो जाती हैं इजीली, और क्लॉट बनाने में सहायता करती हैं। क्लॉट का मतलब थक्का, जैसे मान लो किसी को चोट लग जाती है तो खून जम जाता है उसका, बाहर चोट पे, तो उसको क्लॉटिंग बोल सकते हो आप। तो जब भी erythritol बॉडी में जाता है, हमारी बॉडी में मेटाबोलाइज्ड करता है ये, और ब्लड स्ट्रीम में घुस जाता है, और हमारी बॉडी से बाहर कैसे निकलता है, यूरिन के रास्ते निकलता है। हमारी बॉडी में नेचुरली भी बनता है erythritol, ये भी आपको याद रखना है, ऐसा नहीं है बाहर से ही हम ले सकते हैं, नेचुरली भी बनता है। ये हमारी बॉडी में कंजम्पशन में जो एडिशनल कंजम्पशन है ये एक्यूमुलेट भी हो सकता है अगर ज़्यादा erythritol बाहर से खाने में लिया जाए तो। तो ये अगर ज़्यादा लिया जाएगा तो हमारी बॉडी में हार्ट अटैक का रिस्क बढ़ा सकता है, ऐसा अभी रिसर्चर ने पाया। तो erythritol है किस तरह से बनता है इसे जानेंगे अभी हम। पॉपुलर आर्टिफिशियल स्वीटनर है, पूरे वर्ल्ड में ये यूज होता है। एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, नेचुरली भी अकर होता है। फोर कार्बन शुगर एल्कोहल या पॉलियल के नाम से जानते हैं इसे। फूड एडिटिव होता है, शुगर सब्सटीट्यूट है, शुगर की जगह पे, चीनी की जगह पे यूज किया जाता है। चीनी से ये सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट कम मीठा होता है और ऑलमोस्ट कम्प्लीटली ये नॉन कैलोरिक होता है, इसमें कैलोरी नहीं मिलती है, इसलिए इसको यूज किया जाता है फूड में। और ये ब्लड शुगर को भी अफेक्ट नहीं करता है, जो टूथ डिके हो जाते हैं शुगर की वजह से उसको भी अफेक्ट नहीं करता है। देखो जो चीनी होती है, चीनी ब्लड शुगर बढ़ा देती है और हमारे जो दांत होते हैं उनको ख़राब करती है। तो ये आर्टिफिशियल स्वीटनर ये सब कुछ नहीं करता, इसलिए इसको यूज किया जाता है। लेकिन अभी ये पाया गया कि ये इसकी वजह से हार्ट अटैक के रिस्क ज़्यादा बढ़ सकते हैं, इसलिए अब इसका यूज कम हो सकता है। कहाँ से बनाया जाता है ये? कॉर्न से बनाया जाता है। कॉर्न जो मक्का होता है, मक्का भुट्टा खाया होगा आपने, उससे ये बनाया जाता है, उसका फर्मेंटेशन किया जाता है, उससे बनाया जाता है ये आर्टिफिशियल स्वीटनर। नेक्स्ट टॉपिक है, आप सबको पता होगा दिल्ली के deputy chief minister Manish Sisodia, उनको अरेस्ट कर लिया गया लिकर पॉलिसी की वजह से। लिकर पॉलिसी जारी की थी इन्होंने 2021 में, उसमें कुछ फ्रॉड पाया गया, तो ये सारा कुछ डिस्कस करेंगे। अभी रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इन्हें अरेस्ट किया गया और इन्होंने डायरेक्ट पिटीशन डाल दी Supreme Court में, लेकिन Supreme Court ने रिफ्यूज कर दिया। क्यों रिफ्यूज कर दिया और किसके तहत ये डायरेक्टली Supreme Court में चले गए, ये आपको पता होना चाहिए। ये Prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर टू के लिए भी। देखो ये गए जो आर्टिकल ट्वेंटी है ना, आर्टिकल ट्वेंटी, उसमें क्या है, राइट, यहाँ पे लिखा हुआ है देखो, राइट अगेंस्ट सेल्फ इंक्रिमिनेशन, ये अधिकार है आर्टिकल ट्वेंटी में कि अगर किसी भी इंसान को खुद के अगेंस्ट विटनेस बनाया जाएगा, विटनेस का मतलब गवाह, अपने ही खिलाफ उस आदमी को गवाह बनाया जाएगा तो वो डायरेक्टली Supreme Court में जा सकता है। तो इसके, इस आर्टिकल को यूज करके Manish Sisodia जी ने Supreme Court में डायरेक्टली प्ली डाली, पिटीशन। आर्टिकल 32 के अंदर भी डायरेक्टली जा सकते हैं, अप्रोच कर सकते हैं, लेकिन Supreme Court ने ये डिसअप्रूव कर दिया, डिसअप्रूव कर दिया क्योंकि यहाँ पे और भी रिमेडी थी उनके पास। हाई कोर्ट में जा सकते थे वो सेक्शन 482 के तहत। किसका है 482? सीआरपीसी का, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, उसके 482 में वो हाई कोर्ट के पास जा सकते थे। तो Supreme Court ने आर्टिकल 32 के अंदर ये गए डायरेक्टली और आर्टिकल 20 का हवाला दिया, लेकिन Supreme Court ने डिसअप्रूव कर दी। तो हमें ये जानना है कि ये जो आर्गूमेंट दिए सिसोदिया जी ने कि राइट अगेंस्ट सेल्फ इंक्रिमिनेशन का वॉयलेशन हुआ है, तो ये इस कोर्ट ने, Supreme Court ने जो अभी प्ली रिजेक्ट की है, इसलिए रिजेक्ट की क्योंकि ये अभी आर्टिकल 20 यहाँ पे अप्लाई नहीं हो सकता। और आर्टिकल 20 क्या है ये मेनली हमें जानना है इसमें। Right against self incrimination, article 20 clause 3, इसके क्लाउज 1 2 3 है, क्लाउज 3 में ये लिखा हुआ है कि कोई भी पर्सन जो अक्यूज्ड है, अक्यूज्ड का मतलब जिस पे आरोप लगे हैं, अभी साबित नहीं हुआ, साबित कब होगा? जब कोर्ट डिसीजन दे देगा, वर्डिक्ट दे देगा, तब साबित होगा। तो कोई भी पर्सन है जो अक्यूज्ड है किसी भी ऑफेंस में, किसी भी अपराध में, तो उसे विटनेस की तरह कंपेल नहीं किया जा सकता अगेंस्ट हिमसेल्फ, यानी कि अपना ही गवाह नहीं बन सकता, गवाही अपने खिलाफ कोई नहीं दे सकता। ये आर्टिकल 20 इसे प्रोटेक्ट करता है, इस राइट को। यानी कि अगर कोई क्रिमिनल केसेस में कोई अक्यूज्ड है, आरोपी है, तो उसका गुनाह साबित करना जिम्मेदारी है स्टेट की, यानी कि गवर्नमेंट की। स्टेट में सब आ जाता है, पुलिस आ जाती है या पुलिस लेके आएगी कोई भी गवाह या कोई भी इंफॉर्मेशन, लेकिन उसी आदमी को अपने खिलाफ गवाह नहीं बनाया जा सकता आर्टिकल 20 क्लाउज 3 के तहत। ये आपने पढ़ा ही होगा पॉलिटी में वैसे। तो ये मेनली हमें ये आर्टिकल 20 क्लाउज 3 जानना था। केस क्या था जो इनके ऊपर आरोप लगे हुए हैं, ये केस भी जान लेते हैं। देखो, इन्होंने 2021 में लिकर सेल पॉलिसी जारी की, जो अभी स्क्रैप्ड कर दी है, हटा दी गई है। इसमें क्या था लिकर सेल्स पॉलिसी में? इसमें यह था कि केवल और केवल प्राइवेट शॉप ही शराब को, लिकर को बेच सकती हैं और उन्हें ही परमिशन दी जाएगी, और वो होम डिलीवरी भी कर सकती हैं। कोई घर पे मंगाना चाहे शराब लेकर घर पे मंगा सकता है। और इसमें अनलिमिटेड डिस्काउंट भी दिया गया, वो जितना चाहे डिस्काउंट दे सकते हैं। तो इसमें यह था कि केवल प्राइवेट शॉप ही खोल सकती हैं, कोई गवर्नमेंट शॉप नहीं होगी दारू की बेचने की। जो पॉलिसी थी इसकी वजह से गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ, गवर्नमेंट के 27% तक रेवेन्यू इंक्रीज हुआ, बहुत ज़्यादा पैसा कमाया गवर्नमेंट ने, लाइसेंस दिया, गवर्नमेंट ने प्राइवेट शॉप को लाइसेंस दिया और लाइसेंस देने में फ़ीस ली, तो फीस जो ली उसकी वजह से गवर्नमेंट का रेवेन्यू बढ़ा। तो प्रॉब्लम क्या थी इसमें, इनको क्यों पकड़ा गया सिसोदिया जी को? प्रॉब्लम ये थी, देखो इन पे ऐसे आरोप लगे, इन्होंने रूल्स को बेंड किया, इन्होंने रूल्स में चेंजेस किया और लिकर की वजह से बेनिफिट लिए। जो लाइसेंस दिए वो लाइसेंस कुछ पर्टिकुलर इंसान को दिए और लाइसेंस देने में जो पर्टिकुलर इंसान को दिए उनको कम कीमत में दिए। तो ये इन पे आरोप लगे हैं, यानी कि रूल्स का दुरुपयोग किया इन्होंने, ये इन पे आरोप लगे हैं। आगे देखेंगे जब कोर्ट का जजमेंट आएगा।
नेक्स्ट टॉपिक है Country report on terrorism 2021 India. ये एक रिपोर्ट है टेररिज्म के लिए, आतंकवाद के तहत, मतलब आतंकवाद के रिगार्डिंग रिपोर्ट है। तो ये रिपोर्ट किसने जारी की है और इसमें क्या बताया गया, ये हमें जानना है। प्रीलिम्स के लिए तो इम्पोर्टेंट है ये, जीएस पेपर टू के लिए और थ्री के लिए मेनली इंपॉर्टेंट है मेंस में। रिपोर्ट कौन जारी करता है? यूएस का एक डिपार्टमेंट है, US bureau of counter terrorism, ये इसको जारी करता है। इसने बताया कि India में काउंटर टेररिज्म के लिए क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्या स्केल है, लेकिन कुछ कंसर्न परेशानी रेज की इसने। इसने कहा रिपोर्ट में पहले तो कि India ने बहुत सारे अच्छे स्टेप लिए हैं, बहुत सारे प्रयास किए हैं काउंटर टेररिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने में और टेररिज्म को ख़त्म करने में, लेकिन कुछ परेशानियां कंसर्न भी रेज की इस रिपोर्ट में। इसमें बताया कि India की जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी हैं जो टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए काम करती हैं, वो देखो उनके पास बजट भी अच्छा नहीं है, ना ही स्टाफ है, ना ही इक्विपमेंट है, इनकी कमी है, यानी कि फंडिंग की कमी है उनके पास, स्टाफ नहीं है प्रॉपर और ना ही इक्विपमेंट है। और India के पास काउंटर रेडिकलाइजेशन स्ट्रेटजी भी नहीं है, इसका भी अभाव है। काउंटर रेडिकलाइजेशन स्ट्रेटजी है जो ये स्टेट्स के द्वारा चलाई जाती है, लेकिन अनइवन है ये हर एक स्टेट के लिए, ऐसा नहीं है ये लोकल इंटरेस्ट या कंटेस्ट है जो उसके बेस्ड पे जारी की जाती है, लेकिन अनइवन है, हर स्टेट की अलग अलग स्ट्रेटजी है, इसमें कोई कंप्लाइबिलिटी नहीं है। India ने इम्प्लीमेंट किया है यूएनएससीआर तेईस सौ छियानवे, ये रिपोर्ट रेजोल्यूशन है एक यूनाइटेड नेशन का। ये इस रिपोर्ट में कहा है United Nation Security Council resolution तेईस सौ छियानवे। ये रिजोल्यूशन आपको याद होना चाहिए। ये रिजोल्यूशन किस लिए है? ये रिजोल्यूशन है काउंटर टेररिज्म एफर्ट करने के लिए। हर एक कंट्री इनको मानेगा रिजोल्यूशन को और टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए अपने देश में प्रयास करेगा। तो India ने इसको भी इम्प्लीमेंट किया इस रिजोल्यूशन को, तेईस छियानवे रिजोल्यूशन है यूएनएससी का। इसको टेररिस्ट टेररिस्ट से फाइट करने के लिए इसको इम्प्लीमेंट किया है। बॉर्डर पे कंट्रोल करने के लिए टेररिज्म ना फैले, क्रिमिनल जस्टिस या इंफॉर्मेशन शेयरिंग, इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए एक दूसरी कंट्री के साथ, तो इस रेजोल्यूशन का अनुपालन किया है, इम्प्लीमेंट किया है India ने, इस रिपोर्ट में बताया गया। यही टॉपिक थे इसमें।